हमारे आसपास देश में समस्याएँ तो बहुत हैं, लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम है एटीट्यूड प्रॉब्लम। जैसे मैं health की बात करूँ तो हम प्रिकॉशन से ज़्यादा ट्रीटमेंट में विश्वास रखते हैं कि हाँ कोई बीमारी हो गई तो इलाज करवा लेंगे ना। अब ऐसा ना होता तो क्यों देश में इतने टोबैको कंज्यूमर्स होते? जब देश में तंबाकू से होने वाले कैंसर बढ़ गए तो सिगरेट की डिब्बी पर चेतावनी लिखी जाने लगी कि इससे कैंसर हो सकता है। उसके बाद भयानक सी तस्वीर भी लगाई जाने लगी ताकि लोग थोड़ा डरें। आपके मन में भी सवाल आता होगा कि भला इस चेतावनी से, लेबलिंग से कोई फ़ायदा होता है क्या? इस खानपान प्रधान देश में कब प्रोसेस्ड फ़ूड हमारे जीवन का अटूट हिस्सा बन गया, हमें पता ही नहीं चला। आज मैं आपको एक ऐसे एक्सपर्ट से मिलाती हूँ जो हमें बताएँगे कि ये प्रोसेस्ड फ़ूड के जो पैकेट होते हैं उन पर जो लेबलिंग होती है उसमें क्या खेल खेला जा रहा है और दरअसल उन्हें कैसा होना चाहिए। अभिषेक प्रताप ग्लोबल हेल्थ एडवोकेसी इंक्यूबेटर संस्था के लिए काम करते हैं। संस्था की फूड पॉलिसी और सीवीएच प्रोग्राम के लिए सलाहकार हैं। अभिषेक जी, जब से आप आ, आप हमें मिले और आपने हमें इस चीज़ के बारे में बताया आ, और जिनको मैं सुन के इतनी हैरान हो गई थी उन सब बातों को, तब से मैं थोड़ा सा तो मेरे जीवन में प्रोसेस फ़ूड कम हो गया, पूरी तरह तो नहीं छूटा, लेकिन हाँ मैं घबराने बहुत लगी हूँ।
नमस्कार।
अब कुछ भी जब मुझे कुछ पैकेट उठा के खाना पड़ता है चिप्स का या कुछ भी, तो मैं थोड़ा उसमें सचेत हो गई हूँ थोड़ा सा। लेकिन मैं आपसे समझना चाहती हूँ कि एक्चुअली शुरू 20-25 साल पहले ऐसे तो नहीं था शायद, इतना प्रोसेस्ड फ़ूड इस तरह से तो हमारे जीवन में नहीं था। कि, कितनी बढ़ गई है अब ये प्रॉब्लम?
नमस्ते सर्वप्रिया जी, धन्यवाद इस मौका देने के लिए, इस मुद्दे पर बातचीत करने के लिए। हालात ये हैं, कहा जाता है कि प्रोसेस फ़ूड या पैकेट फ़ूड ना नॉर्मली कहिए चिप्स हो या चॉकलेट हो या कोल्ड ड्रिंक्स के बॉटल्स हों, वो शहरों में ज़्यादा खपत होती है, मध्य वर्ग में या उच्च मध्य वर्ग में होती है। लेकिन हमने एक सर्वे की थी और समाज के जो सबसे निचले पायदान के लोग हैं उन घरों में सर्वे की, ग्रामीण परिवेश में सर्वे की और ये जानने की कोशिश की थी कि वहाँ पे प्रोसेस फ़ूड, पैकेज फ़ूड का कितना कितनी खपत है। हम ये मान के चल रहे थे कि थोड़ी बहुत होगी। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि जो परिवार चार सौ रुपये कमाता है, वो डेली का चार सौ रुपया, वो रोज़ाना साठ रुपये जो उनकी पूरी आमदनी का पंद्रह से बीस प्रतिशत है, वो सिर्फ और सिर्फ पैकेज फ़ूड पे खर्च करते हैं। एक सर्वे और आई थी, लैंसेट कमीशन की सर्वे है, जो कहती है कि भारतीय परिवारों में दस प्रतिशत जो खाना है, भोजन जो है, वो पैकेज फ़ूड से आता है।
हर बच्चा औसतन भारत का करीब पचास प्रतिशत से ज़्यादा जो बच्चे हैं वो हफ्ते में कम से कम दो बार चिप्स, दो बार चॉकलेट, दो बार बिवरेज जो ड्रिंक्स है, कोल्ड ड्रिंक्स जिसको कहते हैं, वो पीते हैं।
हम्म।
ये औसतन है।
हाँ, लेकिन फिर जब हम अवेयरनेस भी बढ़ रहा है तो फिर ऐसी क्या प्रॉब्लम है? मान लीजिए अब आपने जैसे खुद ही बताया कि बच्चे मही हफ्ते में कम से कम इतना चिप्स खा रहे हैं, चॉकलेट खा रहे हैं, जो भी packaged food है। दरअसल देखा जाए तो हर चीज़ में ही ऐसा नज़र आ रहा है कि हम बाज़ार से कुछ भी ग्रॉसरी कुछ भी लेकर आ रहे हैं, सब पैकेज्ड ही है अब एक तरह से। तो बच्चों पर तो उसका बहुत असर पड़ा होगा मेरे ख्याल से। पिछले अगर कुछ दशकों में देखा जाए तो अभी आई थिंक बच्चे ज़्यादा, जो छोटे बच्चे हैं उन पे ज़्यादा इसका असर पड़ा होगा।
बिल्कुल असर पड़ा होगा। और हम कह रहे हैं कि भारत जो है एक तरह से मोटापे का की राजधानी बनती जा रही है, खासकर बच्चों में मोटापा जो है, जिसको चाइल्डहुड ओबेसिटी कहते हैं।
हम्म। बल्कि पहले हम अमेरिका के लिए सुनते थे कि जो छोटे बच्चे हैं वहाँ पे ओबेसिटी बहुत बढ़ रही है, उनमें छोटे छोटे बच्चे ऐसा।
यदि एब्सोल्यूट नंबर देखें तो हम चाइना के बाद दूसरे नंबर पे हैं और इसमें पिछले दस सालों में बहुत तेज़ी आई है।
हम्म।
एक सर्वे हुआ करता है, भारत सरकार कराती है, जिसे कहते हैं national family health survey, N F H S. ये आमतौर पर तीन से चार सालों के अंतराल पे होता है। चौथा एन एफ एच एस का सर्वे जो आया और पांचवा जो आया, उन दोनों के आंकड़े मिलाते हैं तो आप देखेंगे कि बच्चों में मोटापा जो है उसमें पचास प्रतिशत की वृद्धि हुई है, और ये सिर्फ चार सालों में।
हम्म।
तीस करोड़ बच्चों बच्चे जो हैं इस देश में या तो मोटे हैं या उनमें मोटापे के लक्षण हैं।
हम्म।
अब कई बार लोग ये कहते हैं कि बच्चा मोटा हो गया तो क्या दिक्कत है, आगे चल के सब ठीक हो जाएगा, पर वो आगे चल के ठीक नहीं होगा। आगे चलकर उन्हीं बच्चों में जब वो युवा होंगे, अपने बीस तीस साल की उम्र में होंगे, तो डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन जैसी बीमारियां से ग्रसित होंगे। यही सर्वे एन एच एफ एस का सर्वे कहता है कि पंद्रह से उनचास साल की उम्र में महिला हो या पुरुष, शहरी क्षेत्र में हो या ग्रामीण, हर चौथा भारतीय आइदर हाइपरटेंसिव है या डायबिटिक है। तो हम एक तरह से जो कहते हैं ना हम लोग मेडिकल टर्म में कि एक एनसीडी के टाइम बॉम्ब पे बैठे हुए हैं, और एनसीडी जो है वो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़।
हम्म। हम्म।
आजकल आपने देखा होगा बहुत सारे युवाओं में हार्ट अटैक के केसेस आ रहे हैं, स्ट्रोक के केसेस आ रहे हैं।
हम्म।
वो इसलिए कि डाइट अनकंट्रोल्ड है और डाइट ऐसा खा रहे हैं जिससे जो हेल्दी नहीं है।
लेकिन अभिषेक जी, फिर हर जो भी आप packaged food जो हम खरीदते हैं, चाहे कुछ भी हो, उस पर लिखा होता है ना उस पर कि इतना कार्बोहाइड्रेट है, इतना सोडियम मिलेगा, इतना फैट मिलेगा।
तो वो तो लिखा ही रहता है, तो उसमें क्या समस्या है फिर कि लोग फिर भी तो खरीद ही रहे हैं, उन्होंने तो अपना काम कर दिया, जो कंपनीज हैं उन्होंने तो लिख दिया सब कुछ इसमें ये सब कुछ है। और आप भी कह रहे हैं कि लोगों में थोड़ा बहुत अवेयरनेस तो है ही कि भाई ये चीज़ें अति में ठीक नहीं है, तो फिर वो लेबलिंग वो समझ नहीं पा रहे हैं क्या?
देखिए, आप आप खुद ही जब आप पैकेट का कोई चिप्स का पैकेट खरीदने जाएँ या चॉकलेट का पैकेट खरीदने जाएँ, आप कितना वक्त बिताते हैं वो वो लेबल्स पढ़ने में। बड़ी बारीक टेक्स्ट में वो लिखा रहता है और वो हंड्रेड ग्राम्स में लिखा रहता है, परसेंटेज में होता है या पर वॉल्यूम होता है। आप एनालाइज नहीं कर पाएंगे, मतलब छः से दस सेकंड में आपको एनालाइज भी करना और एक जजमेंट भी बनाना है कि आपके लिए हेल्दी है क्या अनहेल्दी है, नमक ज़्यादा है या चीनी ज़्यादा है या वसा ज़्यादा है। ये हर व्यक्ति के लिए संभव नहीं है। इवन बहुत सारे न्यूट्रिशन एक्सपर्ट के लिए भी संभव नहीं है छः से दस सेकंड में। और हम छः से दस सेकंड से ज़्यादा वक्त नहीं लगाते हैं किसी भी पैकेट को ख़रीदने में। तीस सेकंड यदि हम लगा देते हैं तो संभावना या ये ही होती है कि हम शायद ना खरीदें।
<laughs> जी।
तो छः से दस सेकंड में हम क्या देखते हैं? हम देखते हैं मैन्युफैक्चरिंग डेट, हम देखते हैं प्राइस, हम देखते हैं ऑफ़र है कि नहीं, इसके अलावा और कुछ नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
क्यों लेबल की ज़रूरत है बैक ऑफ पैकेट से फ्रंट ऑफ पैकेट में? क्योंकि बैक ऑफ पैक में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन होते हैं, मिनरल्स की होती हैं, कार्बोहाइड्रेट की होती है, विटामिन्स की होती है, फैट होता है, इवन एनर्जी का किलो कैलोरीज में होती हैं। ये सारे एनालिसिस आप नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ है, एक आम आदमी, एक आम गृहिणी या एक आम व्यक्ति अपने बच्चे के लिए जब वो कुछ भी खरीदने जा रहा है या अपने लिए खरीदने जा रहा है, तो वो ये जजमेंट नहीं कर पाता है कि ये प्रोडक्ट हेल्दी है या अनहेल्दी है। ये कंपनियों को बताना होगा और उसके लिए पूरी दुनिया में एक जो पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट डिसाइड की गई, जो भी आ, तमाम एक्सपर्ट इस पर बात करते हैं, वो ये है कि एक पैकेट के सामने में जो भी मात्रा उसमें ज़्यादा है, यदि चीनी, देखिए यहाँ पर सिर्फ तीन तत्वों को लेकर बातचीत हो रही है लेबलिंग में, नमक, चीनी और वसा, क्योंकि इन तीनों से ही बीमारियाँ होती हैं। मिनरल ज़्यादा है, विटामिन ज़्यादा है, उससे बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। अब ये तीन चीज़ें में से जो भी ज़्यादा है वो यदि लेबल पैकेट के सामने में होगा तो आपको देख कर तय करने में छः सेकंड में आप तय कर लेंगे आपको लेना है या आपको नहीं लेना है।
तो आप कह रहे हैं कि जो भी चीज़ें लिखी होती हैं at the back of the packet, आप कह रहे हैं कि वो सामने होना चाहिए।
सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
हाँ।
जो चीज़ें जिसे कहते हैं न्यूट्रिएंट ऑफ कंसर्न जो है, nutrient of concern या नेगेटिव न्यूट्रिएंट जो है, उनमें जो ज़्यादा है जो विद इन, अब ज़्यादा और कम का भी फैसला कैसे होगा वो भी एक है, वो भी एक सवाल उठता है।
हम्म, nutrient, nutrition concern, हम्म। हम्म।
तो उसके लिए थ्रेशोल्ड बनेंगे, स्टैंडर्ड बनेंगे, ऑब्वियसली उसी पर तय होगा कि हेल्दी है क्या अनहेल्दी है। तो जो भी थ्रेशोल्ड बन रही है, और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सभी रीजन्स के लिए एक स्टैंडर्ड दे रखा है, भारत के लिए भी स्टैंडर्ड है। उस स्टैंडर्ड के आधार पर जो चीज़ ज़्यादा है, यदि नमक ज़्यादा है उसमें, तो सामने आ ये आ जाएगा हाई इन salt, या टेबल salt का की एक इमेज लगाकर बताया जा सकता है, तो उससे लोग ये समझ सकते हैं कि इसमें नमक ज़्यादा है, मुझे लेना है या नहीं लेना। यदि लेना भी है तो मुझे मॉडरेशन में खाना है।
हाँ, मतलब जिसको शायद ये लगे कि उसको हाइपरटेंशन है या ऑलरेडी उसको पता है उसको ब्लड प्रेशर है, तो उसको एकदम सामने दिख जाएगा ना ये है। या हो सकता है कि आप, क्योंकि ये सब जेनेटिक डिसऑर्डर्स भी हैं एक तरह से, जेनेटिक्स में भी आता है डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर, तो उनको ये समझ आएगा कि हाँ अगर मेरे पेरेंट्स को है तो मुझे कम से कम ये अवॉइड करना है जिसमें ज़्यादा नमक है या जिसमें ज़्यादा sugar है, या उसको मॉडरेट अमाउंट में लेना है।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। हाँ।
तो वो सामने होने से आपको लगता है कि ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। ऐसा क्या ऐसा कोई और एग्जाम्पल है हमारे सामने किसी और देश में जो जो इस तरह की फ्रंट लेबलिंग से वहाँ पर असर पड़ा हो?
बिल्कुल, ऐसे कई देश हैं जहाँ पर front of packet labelling regulations हैं। कई देशों में मैंडेटरी है, कई देशों में वॉलेंट्री है, कई तरह के लेबल्स हैं। जो वार्निंग लेबल्स की मैं बात कर रहा हूँ, जो चेतावनी वाला जो लेबल है वो चिले में है, मैक्सिको में है, इसराइल में है। इसराइल में जो मॉडल है वो बहुत ही बेहतरीन है। मैक्सिको में, अर्जेंटीना में भी मॉडल बहुत ही बेहतरीन है। उसमें वो सामने में हेक्सागोनल फॉर्म में एक तस्वीर बनाई हुई है जिसमें देखकर पता चल जाता है कि इसमें चीनी ज़्यादा है, नम या नमक ज़्यादा है या वसा ज़्यादा है। उसका असर ये पड़ा है कि एक तो कंजम्पशन कम हुई है, दूसरी चीज़ ये नहीं है, हम ये इस लेवल के पीछे उद्देश्य ये नहीं है कि पैकेज food का कंजम्पशन कम हो जाए, हम ये नहीं,
वैसे अब मेरे ख्याल से वो संभव भी नहीं हो पाएगा।
संभव भी नहीं है और उसकी बात भी नहीं हो रही है, क्योंकि ये इंडस्ट्री जो है यदि भारत में कहें तो दस परसेंट जॉब क्रिएट कर रही है फॉर्मल सेक्टर में, टेन परसेंट एक अच्छी खासी जीडीपी में इनका कंट्रीब्यूशन है।
टेन परसेंट।
तो इंडस्ट्री बहुत ज़रूरी है। ये क्या होगा उससे फ़र्क जो चिले में हुआ, जो मैक्सिको में हुआ, अर्जेंटीना में हुआ, या इसराइल में हुआ, या इवन डेवलपिंग डेवलप कंट्री जैसे यूके या फ्रांस में हुआ, वो ये होगा कि रिफॉर्मुलेट होंगे प्रोडक्ट। नमक चीनी जो है वो टेस्ट के लिए,
हम्म।
तो अब इसमें रिफॉर्मुलेट होगी, चीनी या नमक की मात्रा कम की जाएगी।
हम्म।
अब देखिए टेस्ट जो है ना वो परसेप्शन है। ये कहा यह जाता है कि भारतीय जो है ज़्यादा नमक खाते हैं या ज़्यादा चीनी खाते हैं, लेकिन आप ट्रेडिशनल food कई चीज़ें उठा लीजिए, मिठाइयों में कहेंगे बहुत मीठा भी होता है, लेकिन रसगुल्ला जब खाते हैं तो लोग मीठा वाला रसगुल्ला नहीं खाना चाहते। रसगुल्ले की स्पेशलिटी ये नहीं कि वो मीठा है, रसगुल्ले की स्पेशलिटी है कि वो स्पंजी है।
हम्म।
तो मैं ये एक बात हमेशा कहता हूँ, <clears throat> फ़ूड का मामला नहीं है कि यदि इंडस्ट्री चाहे तो जैसे हर के हाथ में मोबाइल फ़ोन पकड़ा दिया है और आजकल हर के फ़ोन में वॉलेट हो गया है, लोग कैश वॉलेट लेके नहीं चलते हैं, वॉलेट हो गया है, तो कंपनियां चाहें तो कम नमक का और कम चीनी का खाना भी खिला सकते हैं।
बिल्कुल, बात, बात सही लग रही है आपकी, एकदम दम है उसमें।
क्योंकि ये इस पे तय होता है कि क्या मिल रहा है। ऐसा कोई सर्वे नहीं हुआ है कि लोगों ने डिमांड सर्वे में कहा है कि ज़्यादा नमक वाली चीज़ चाहिए हमें, या ज़्यादा चीनी वाली चीज़ें चाहिए। यदि आज भी सर्वे की जाए तो लोग यही कहेंगे कम से कम नमक, कम से कम चीनी वाली।
हम्म।
आप किसी भी चाय के ठेले पे जाइए, लोग क्या डिमांड करते हैं? कम मीठी वाली चाय, चीनी कम डालना। तो अवेयरनेस जो मैंने कहा बात शुरू में हो रही थी, अवेयरनेस है लोगों में, लेकिन अवेलेबिलिटी नहीं। भारत जो विविधताओं भरा देश है, जहाँ पे इतनी डाइवर्सिटी है, वहाँ पर लेबल ऐसा होना चाहिए जो सबके समझ में आ सके। तो कई तरह के लेबल्स की बातचीत हुई, उसमें एक वार्निंग लेबल है, एक health स्टार रेटिंग है, न्यूट्री स्कोर है, इस तरह के तमाम लेबल दूसरे देशों में हैं। वहाँ से अनुभवों के आधार पे तय हुआ कि किसी एक लेबल को लगाया जाए। इस पर कई स्टडीज़ भी हुई। Indian Institute of Management Ahmedabad ने स्टडी की, एम्स ने स्टडी की, Indian Institute of Population Science, International Institute of Population Science जो कि भारत सरकार का एक संगठन है, उसने भी इस पर रिसर्च किया, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन ने भी की। और ज़्यादातर स्टडीज़ में ये कहा गया कि चेतावनी भरा वाला जो लेबल है, वार्निंग लेबल, वही होना चाहिए। एन आई एन ने यही बात कही, एम्स ने यही बात कहा। अब पिछले साल 2022 में, पिछले के पिछले साल 2022 में एक नोटिफिकेशन भारत सरकार ने जारी की इसी front of packet labelling regulation को लेकर। आश्चर्य की बात थी कि तमाम स्टडीज़ बात कर रही थी इस पर वार्निंग लेवल पे, लेकिन in, in Indian nutritional rating I N R जो कि health स्टार रेटिंग से जुड़ा हुआ है।
तो सरकार के पास ये प्रस्ताव आया कि जो भी हमारे फूड पैकेट्स हैं उन पे हम एक health स्टार रेटिंग देंगे कि ये टू स्टार है ये पैकेट, ये थ्री स्टार है, ये फोर स्टार है, फाइव स्टार है। रेट।
जी जी हाँ।
हम्म।
और ये प्रस्ताव हाफ स्टार से लेकर फाइव स्टार तक की बात है। इसमें प्रस्ताव ये है कि कोई भी फूड प्रोडक्ट जो है उसे अनहेल्दी नहीं माना जाएगा, क्योंकि हाफ स्टार भी मिलेगा।
हाँ, स्टार से तो अपने आप ही आप क्या इमेज आ रही है कि कुछ स्टार कोई बहुत बढ़िया चीज़ है।
अच्छा है वो। हाँ भाई, हम सिने कलाकारों को कहते हैं स्टार, तो प्रोडक्ट भी हो गया स्टार, तो अब हाफ स्टार भी है तो वो एक तरह से मोटिवेशनल होगा लोगों के लिए कि भाई हाफ स्टार तो है, चाहे वो
हम्म। ये तो फिल्मों को स्टार मिलते हैं, मतलब दो स्टार वाली फिल्म भी लोग देख आते हैं, तीन स्टार वाली भी देख ही आते हैं।
देख तो हाफ स्टार वाले बिस्किट भी खा लेंगे लोग।
हाँ। हम्म।
तो समस्या इसमें इस कारण से जिन लोगों तक ये बात पहुंची, और ख़ासकर न्यूट्रिशनल एक्सपर्ट जो हैं या पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट जो हैं, यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, जो इस पर रिसर्च कर रहे हैं, उन लोगों ने इसका विरोध किया। देखिए, समझ समझने की बात यह है कि front of packet labelling regulation जो है वो हेल्दी प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए नहीं है रेगुलेशन। ये जो रेगुलेशन है वो है अनहेल्दी प्रोडक्ट जो हैं बाज़ार में उसे आइडेंटिफाई करने के लिए और हो सके तो उन्हें बाहर करने के लिए।
अ, कुछ कुछ फूड पैकेट्स जो हम देखते हैं बाहर, वो उन पे कुछ ऐसे भी बिक, बिकते हैं, ऐसे भी उनको बेचा जाता है कि वो हेल्दी हैं, बच्चों के लिए हेल्दी हैं, महिलाओं के लिए हेल्दी हैं, इसके लिए हेल्दी है, तो healthy food कह के भी उन चीज़ों को बेचा जाता है। मैं नाम नहीं लूँगी, लेकिन कितने हेल्दी हैं वो एक्चुअली?
देखिए, ऐसे कई प्रोडक्ट के बारे में खुद ही रिसर्च हुई और खुद इंडस्ट्री के कहती रही है, उस आप रिपोर्ट में देखेंगे, और एक बहुत ही नामी कंपनी है, अंतर्राष्ट्रीय कंपनी, उनकी खुद की इंटरनल रिपोर्ट थी, उसमें भी उन्होंने माना जो उनके फास्ट सेलिंग प्रोडक्ट हैं वो सारे के सारे अनहेल्दी हैं, वो खुद मानते हैं, लेकिन उन पे लेबल लगाया जाता है, कहीं पर प्रोटीन के नाम पर, कहीं पर फाइबर के नाम पर, कहीं पर हेज़लनट, कैशू नट, इनके नाम पर कहा जाता है कि ये हेल्दी हैं। अभी तो आपको कोल्ड ड्रिंक्स में भी मिल जाएंगे, उनको भी कहा जाता है कि ये हेल्दी है, जबकि हम जानते हैं कि कोल्ड ड्रिंक्स जो है, हम क्या आम जनता जानती है कि कोल्ड ड्रिंक्स में यदि उसका ठंडापन हटा दें तो वो sugar सिरप है और कुछ नहीं।
अ, मैं एक और चीज़ समझना चाहूँगी कि जब ये अ, हमारी जो अथॉरिटीज़ हैं अ, जो फूड इंडस्ट्री से जुड़ी हुई हैं और वो जो किसी को अप्रूव करती हैं किसी भी फूड को, तो क्या वहाँ पे मतलब कोई अ, जो रूल्स हैं वो थोड़े ढीले हैं?
यदि आप पैकेट पीछे पलट के देखेंगे तो आपको दिखेगा कि उसमें sugar की मात्रा ज़्यादा है। लेकिन जैसी आपकी बात आपने कही, स्टैंडर्ड्स जो हैं, अब हमने स्टैंडर्ड ही वीक रखे हैं तो वो तो वेल विद इन लॉ है, वो भी गलत नहीं है क्योंकि उन्होंने लॉ के हिसाब से प्रोडक्ट बनाया है। लेकिन हमने स्टैंडर्ड ही वीक कर रखा है। जहाँ पर छः ग्राम चीनी होनी चाहिए सौ ग्राम के प्रोडक्ट में, वहाँ यदि हम चौबीस ग्राम अलाउ करते हैं तो हम स्टैंडर्ड ही वीक रख रहे हैं। और फिर यदि हम कहते हैं कि हिंदुस्तानी या भारतीय ज़्यादा चीनी पसंद करते हैं तो।
Thank you so much Abhishek ji, हमको इस बारे में इतना अवेयर करने के लिए और बताने के लिए, देने के लिए।
धन्यवाद सर्वप्रिया जी इस अवसर के लिए, और मुझे उम्मीद है कि इस बात इस बात को हम लोग और थोड़ा आगे बढ़ा पाएंगे। धन्यवाद।